हट हलो गाइस वेलकम टो अनदर वीडियो तो दोस्तो आज हम बात करेंगे यामा एपजेट टू फाइब के बाड़े में तो दोस्तो आप सब इने जानते होंगे यामा के जो एपजेट टू फाइब फाइनली बेसिक्स में लॉंच हो चुगए और दोस्तो इसमें आपको ब आपको सब कुस समझ में आ साके उसके साथ इस वीडियो के बाड़े में आपको कोई बीडावड़ कुछ सबाएंगा ने पर देनारी आप डुल इन ने कर सकता है मैं आपको तुरुक्तुरारंटी उजहरी रिप्लाइ दे दूंगा तु है। तो सब सब पहले बात कर ले दिस भाई के इंजिन के बारे में तो दोस्तों इसमें आपको 249CG का सिंगल सिंडर ओयल कुल फोल स्टोप फ्यूलिंग जस्टन सिस्टेम बेसिस कंप्राइन इंजिन दिखने को मिलेगा जिसमें आपको 20.8BHP का पावर और 20.1Nm का टॉर्क देखने को मिल जाएगा जो कि आपको BS4 में देखने को मिलते थे 20.9BHP का पावर और 20Nm का टॉर्क जो कि BS4 से आपको BS6 में 0.1BHP का पावर कम और 0.1Nm का टॉर्क जादा देखने को मिल जाएगा जो कि आपको सेम ही ब तो इसका मालेज आपको 35 से लेकर 40 km लेटर मालेज देखने को मिल जाएगा जो कि आपको हाय में थोड़ी ज्यादा मतलब कुछ खास नहीं 42 से लेकर 44 तक मालेज देखने को मिल जाएगा वैसे ही कहना है कंपानी की तरफ से मतलब यह वाइक तो अभी तक लॉंच नहीं हुआ लेकिन कमपनी जो बोल रहा है उसके अकूटरि इसका मालेज आपको वही देखने को मिल जाएगा और अभी बात करते हैं इसका हाय स्पीट के बारे में तो दोस्तो इसमें आपको यामा आरवान 5 बस सें 3 और MT-15 में जो engine cut-up switch की features देखने को मिलते थे वह features आपको इस अभी Yamaha FJS25 और Yamaha FJS25 में देखने को मिलेगा फिर next बात करते हैं इसका body graphics के बारा में तो दोस्तों इसका body graphics आपको कुछ खास changes नहीं देखने को मिलेगा थोरा ही बहुत change देखने को मिल जाएगा इसका body graphics में इसमें आपको phone में एक tuning long visor देखने को मिल जाएगा साथी साथ इसका handle में आपको new knuckle guard भी देखने को मिल जाएगा जो कि आपको एक optional देखने को मिलेगा यह मतलब इसको लगाने के लिए आपको extra pay करना पड़ेगा जो कि कभी दुखी बात है दोस्तो इसमें आपको negative instrument cluster देखने को मिल जाएगा जो कि दुख में time पे भी आपको अच्छे से speedometer दिखाई देगा अभी तो नहीं दिखा सकता इसका meter console लेकिन by show में आने के बाद इसका में full review करके आप लोगों को दिखाएंगे दोस्तो इसका जो interesting बात है वो है इसका 153 क्लियो ग्रम्स की weight मतलब इसमें आपको light weight देखने को मिल जाएगा अभी next update की बात करता आते है इसका color करके दोस्तों इसमें आपको बहुत सारे new new color aggressive color की option भी देखने को मिल जाएगा जैसा कि metallic black racing blue metallic white dark green and dark blue तो बहुत सारे color की option आभी bs6 में आपको देखने को मिल जाएगा आपको golden wheels की देखने को मिल जाएगा जैसा जो कि आपको सिप एपजट एज में भी देखने को मिल जाएगा एफ टुफाई में नहीं देखने को मिलेगा और एक golden wheels की वाज़े से बाइक कर लूक और भी aggressive देखने को मिल जाएगा और दोस्तों आपको नीचे एक जो तो इंजिन के इंजिन भाइजर गार्ड है वो देखने को मिल जाएगा तो कफी अच्छा बात है और इस में सबसे बढ़ी है फीचर्स मुझे जो लगा वो है इसका जो हैंडिलिंग है है हैंडिलिंग के लेफ सब्सक्राइब को एक न्यू यह चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा जैसा कि आप भी आप रोग देख रहेंगे तो यहीं फिचर मुझे सब्सक्राइब लगा लास्ट वाइक का प्राइस के बारे में तो दोस्तों इसका प्राइज आपको इवेंट था वह सब का कैंसल हो गया इस लोगडाउन और करोना वाइरस की बजाए से लेकिन अब लेकिन अब आपको एप्रिल के लास्ट विक में मतलब आने वाले जो दीन है सामने दीन में आपको देखने को मिल जाएगा तो वही था कुछ छोटा सा इंपरमेशन एपज दोस्तो इस वीडियो के बारे में आपको कोई भी डाउट रो तो प्लिस मुझे इंस्टार में फॉलो कर सकते हैं फॉलो कारने के पास उद्समें जाकर आप डीम भी कर सकते हैं आपको तुरंदी उतार रिप्लाइट दे दूंगा और रही ता कुछ छोटा सा इंपरमेशन तो दोस्तो आज के लिए व्यास इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए नामस्कार जाय हिंद जाय भारत